वालो फंद वालकुम तो अन्य एपिसोड वॉलीवूद इस वीग वाल फैंज आज के एपिसोड में हम बात करने वाले हैं अक्षे कुमार के फिल्म केसरी के ग्यारवे दिनों के बॉक्स ओफिस कलेक्शन के बारे में इन दा कंट्री ऑफ इंडिया वेल फैंज यह फिल्म अ लेकिन एक शर्थ भी रखी थी मैंने कि अगर यह फिल्म जबर्दस उक्यूपेंसी के साथ चलती है डिस्पाइट दमैश के रात के उक्यूपेंसी मैं आपको बताई थी सिर्फ सिक्स्टी परसेंट थी आपके दूफेर के ऑक्यूपेंसी 75 परसेंटी कही कहीं जगा हाउस थी तब यह फिल्म आराम से 10 कोड़ भी टच कर सकती है लेकिन रात का मैच इतना इंट्रेस्टिंग हो गया इतना रोमांच पूर्वक हो गया कि लोगों ने घर पे रहना पसंद किया इसी का कारण था मेरे प्रेडिक्शन से 25 लग कम आये हैं और केसरी में अपने 11 दिन 8.25 करोज की कमाई की है येस मेरा भाई 8.25 करोड रुपे कमा कर इस फिल्म ने अपने 11 दिन का टोटल है उसको 125.01 करोज के पार लेकर गया है इस फिल्म हैस परफॉर्म एक्स्ट्रीमली वेल एक्स्ट्रीमली सप्राइजिंग बहुत ही बेस्ट बिजनस की है इस फिल्म ने करोड रुपे कमा कर ये फिल्म आर्राम से अक्षे कुमार की अब हाइस ग्रॉसिंग फिल्म टॉलेट एक प्रेम कथा का रिकॉर्ड तोड कर देड़ सो करोड के उपर जाने की रफ्तार में यूनो पार्ट ले लिया इसने अब ये देड़ सो करोड कप टच करती है कितने लगेंगे वेल ये आने वाले हफते हमें क्लियर कर देंगे लेकिन इतना गैरेंटी है कि अब ये फिल्म वन फिफ्टी टच करने के बहुत नजदीक है इग्दम कागार पर बोल सकता हूं तो गैस कितने एक्साइट है अक्षे कुमास गन टाच अचा वन फिफ्टी करोड इंडियन बॉक्स ऑफिस हुज अचीवमें फोर इस इलॉस्ट्रिस करिया मदा है कमें सेक्शन में एपिशोड पसंदा है प्लीज चानल को लाइक कीजिए शेय कीजिए शब्स्क्राइब कीजिए इस मियामान साही साइनिंग आफ यो गॉन सी में वरी सून तिल दें आज से कुल मान